8,45,000 रुपे की spelling क्या होती है और 8,45,000 रुपे को check पर लिखने का सई तरीका क्या होता है यह हम आज इस वीडियो में सीखेंगे 8,45,000 रुपे को English में हम 8,45,000 रुपीज क्याते हैं और अगर हम account पे check देना चाते हैं तो check के सब super corner में हम account पे only लिखेंगे फिर जहाँ पर पे ABC name लिखा हुआ है वहाँ पर आप उस person या company का name लिखेंगे जिसे आप check देना चाते हैं और नीचे आप लिखेंगे 8,45,000 रुपीज और इसकी spelling होती है आट लाग 45,000 रुपे मातर लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप Hindi या English किसी एक भाशा में ही check परें और राइट इन सैट में जो box दिया हुआ है उसमें 8,45,000 रुपे को अंको में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है 8,45 फिर तीन बार आपको 0 लगानी है और नीच इसको लाइक करें आपकी लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं